अब आइए इस संदेश द्वारा हम पहले भाग में इमेज यानी कि छवि से मुक्ति इस विषय को सुने। साधारणतः इंसान अपनी इमेज से इस कदर जुड़ा होता है कि स्वयं और इमेज दोनों में वो फर्क जान पाना उसके लिए कठिन हो जाता है। बड़े पद पर कार्यरत होने की वजह से और अपने ऊपर चिपके लेबल से उसे बड़ा लगाव होता है, और ऐसे में यदि कोई उसकी तारीफ कर ले तो उसे लगता है कि उसकी छवि को चार चांद लग गए, और वहीं अगर कोई कुछ बुरा कह दे तो वे शब्द उसे नागवार होते हैं। कुछ गलत कहा नहीं कि उसे अपनी छवि मलिन होती हुई दिखाई देती है। बड़े ओहदे का अहंकार दुख का सबसे बड़ा कारण बनता है। इस दुख से मुक्ति पाने के लिए हम इस विषय को एक एनालॉजी द्वारा समझने वाले हैं।
प्यारे खोजियों, आप सबको शुभेच्छा, happy thoughts. एक प्लास्टिक सर्जन थे, उन्होंने कुछ प्रयोग किए। प्लास्टिक सर्जन आप जानते हैं, प्लास्टिक सर्जरी से कुछ लोगों के चेहरे पर निशान हैं तो वो दूर करते हैं, कुछ अंग टेढ़े मेढ़े हैं, नाक, कान, होंठ, तो उनको सीधा करने के लिए या जैसा भी चाहते हैं प्लास्टिक सर्जरी से। तो उन्होंने अपनी स्टडी में देखा कि जो लोग उनके पास आते थे, ऑपरेशन के पहले, सर्जरी के पहले और बाद में उनकी इमेज में बहुत बड़ा फर्क हो गया। पहले पर्सन आया, उसकी सेल्फ इमेज पुअर थी, मुझे लोग वैल्यू नहीं देते, मेरे काम नहीं होते, मैं लोगों के सामने जाने से कतराता हूं, लोग मेरी नाक को ही देखते रहेंगे, आंख को ही देखते रहेंगे, होंठ को ही देखते रहेंगे, जो भी फॉल्ट है उनके दांतों में, बालों में। तो जब वो ठीक कर दिया गया उनका, तो उनकी इमेज बदल गई और एक ड्रामेटिक इफेक्ट आ गया उनके व्यवहार में, उनकी चाल ढाल में, उनके कॉन्फिडेंस में। तो उन्होंने वो काम जोरदार शुरू किया कि कितना आसान है, लोगों की इमेज बदलो खाली, बस लोगों की इमेज बदलो तो वो दुख से मुक्त हो जाएंगे। देखो, बहुत रिसर्च हुई है शरीर पर, कैसे इंसान दुख से मुक्त हो और दुख का कारण क्या है। तो जिन लोगों का ये दुख का कारण यही है कि लोग मेरी तरफ कैसे देख रहे, कथा ही उनका दुख है, तो इमेज ठीक कर दी तो वे दुख से बाहर आ गए।
मगर बहुत जल्दी ही उनको पता चल गया कि वो जो सोच रहे थे उससे होने वाला नहीं है। लोगों के सिर्फ चेहरे बदलने से लोग दुख से मुक्त नहीं होंगे, ये उन लोगों के साथ होगा सिर्फ, और वो भी उस टाइप के दुखों से सिर्फ मुक्त होगा। मगर मन तो वैसा ही है, भारत में रहता हो पर्सन या अमेरिका में रहता हो, पोलैंड में रहता हो, कहीं पर भी, तो मन वैसा ही है। मगर कुछ लोगों में जो फर्क आया वो क्यों आया? क्योंकि उनके विचार बदल गए। उनके विचार शरीर के उस अंग को लेकर जो चल रहे थे वो विचार बदल गया। विचार बदल गया यानी क्या हो गया, उसके जो विचार जो उसको तेजस्थान से हटा रहे थे वो विचार समाप्त हो गए। यानी वो बाहर की वजह से अपने तेजस्थान से अलाइन हुआ। मगर सिर्फ एक ही कारण से इंसान अपने तेजस्थान से हटता है क्या? तो अनेक और भी कारण है। तो सिर्फ चेहरा बदल देने से पर्सन का कॉन्फिडेंस आ गया, लोगों के बीच में, पार्टी में कैसे बिहेव करे उसमें कॉन्फिडेंस आया, उससे सक्सेस भी मिलेगी, उससे अच्छे कॉन्टेक्ट्स बनेंगे, वो सब लाभ मिलेंगे। तो एक तो उन्होंने देखा कि ये सभी दुखों से मुक्त नहीं कर सकता और सभी लोगों को नहीं, क्योंकि जिन लोगों को वो इश्यूज नहीं है इमेज के, चेहरे को लेकर, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरा उन्होंने देखा कि कुछ लोग ऐसे भी थे जो उनका चेहरा खूबसूरत कर दिया गया फिर भी वे वैसे ही रहे। तो फेल्यूर्स ने सिखाया, फेल्यूर्स ने सिखाया कि ऐसा क्यों हुआ, उनका चेहरा बदलने के बाद, उनके दांत अलाइन करने के बाद तो चेंज आनी चाहिए थी, क्यों नहीं आई? तो उनसे सवाल पूछ पूछ कर, क्वेश्चनर भरवा कर उसने समझा कि जब लोगों के विचारों में परिवर्तन आता है, इमेज में फर्क आता है, तो ही ये बदलाहट होती है। ये बाहर की चीज तो निमित्त बनती है और सभी के लिए नहीं बनती है। चेहरा बदलने के बाद भी पर्सन तो वही सोच रहा है, उसकी कथाओं में फर्क नहीं आया, तो उसका बिहेवियर नहीं बदला, उसको सफलता नहीं मिल रही।
तो फिर कुछ और चीज है जिसको बदलना चाहिए। तो self इमेज साइकोलॉजी पर कार्य हुआ कि लोगों की आंतरिक इमेज कैसे बदली जाए। तो पहले है पुअर इमेज, पुअर इमेज, दूसरे नंबर पर फिर रिच इमेज। मगर पहले भी फॉल्स पुअर इमेज थी, बाद की भी फॉल्स रिच इमेज आई। दोनों में फॉल्स शब्द है। पहले पर्सन जो इमेज लेकर घूम रहा था, मैं दूसरों से कम, वो क्या थी? फॉल्स पुअर इमेज, वास्तविक नहीं है वो, अवास्तविक। अब उसकी जगह पे दूसरी इमेज आई, वो भी अवास्तविक है, मगर वो रिच इमेज है। अब तुम सुंदर लग रहे हो, तुम किसको कहा जा रहा है वहाँ उसको मालूम ही नहीं है, वो तो व्यक्ति के लिए ही समझ रहा है। तुम सुंदर लग रहे हो, तो रिच इमेज आ गई, उसका फायदा हो गया। जो उससे भी आगे बढ़ना चाहेगा वो ही फिर ट्रू इमेज पर जाता है। ट्रू इमेज क्या है? इन दोनों के पार, जहाँ ना इंफीरियरिटी है ना सुपीरियरिटी है, दोनों के पार वो जाएगा, ट्रू इमेज की तरफ जाएगा। एक्चुअली क्या है, और फिर इमेज के पार हो पाएगा। इस तरह के रास्ते, पहले उसको पुअर इमेज से निकलना होता है, तुम पुअर नहीं हो, तुम्हारे लिए सब कुछ उपलब्ध है। फिर वो रिच इमेज में जाता है कि मैं सब कर सकता हूँ, सब संभव है, कुदरत ने पार्शलिटी नहीं की है। मगर फिर वो कुछ लोगों के सामने सुपीरियर दिखाने की कोशिश करते जाता है, मैं तुमसे ज्यादा अच्छा, तो वो अभी भी उसी में ही अटका हुआ है। ट्रू इमेज में जाएगा तो वो दोनों से मुक्त हो गया। अप डाउन जो हो रहा है, इमेज नीचे हो रही ऊपर हो रही है, इससे वो मुक्त हो गया। फिर वो चाहेगा इस ट्रू इमेज से हम पूरा चित्र देखें तो हम इससे पार हो जाएँगे। तो वही पर्पस आज का कि आपको इसके इमेज के पार जाना है। कौन सी इमेज मदद करेगी वो लेकर चलना है। जो इमेज आपको पार ले जाने में मदद करे, नाव का काम करे, वो इमेज लेकर हमें जाना है। उसको ऐसे उदाहरण से समझो कि आप महाबलेश्वर गए हो, महाबलेश्वर पहुँचे हो और आपको क्या पता चला, चारों तरफ कोहरा है, कोहरा ही कोहरा, फॉग।
तो फिर आप पूछते हो कि ये कब छट जाएगा, क्योंकि आप गए हो महाबलेश्वर घूमने के लिए, सारी पॉइंट्स देखनी है आपको, और फॉग इतना है कुछ दिखता ही नहीं है। तो आप एक दिन रुकते हो, दो दिन रुकते हो, ये तो नहीं जा रहा है, फॉग दिन भर रहता है। फिर आप क्या करोगे? और आप पूछ रहे हो लोगों से कि ये कब छटने वाला मालूम नहीं है, साल भी चले। तो आप बोले बेटर वापस जाए कि जिस पर्पज से आए थे वो तो हुआ ही नहीं। लोग पृथ्वी पर आते ना और पता चला कि कुछ देखा ही नहीं, कोहरा ही कोहरा था। तो फिर इंक्वायरी करते लोग जो वहां रहते हैं तो उनसे बातचीत करते हैं कि चीज के बिल्कुल नजदीक है तो ही वो चीज दिखती है। तो कुछ लोगों से बातचीत हुई, क्या है ये, क्या करना चाहिए। तो उन्होंने कहा एक ऐनक मिलती है, वो पहनेंगे तो आपको दिखेगा। ऐनक ये जो नाक पर टिकाते हैं, तो वो नाक पर रखो तो आपको दिखेगा, मगर एक हिस्सा ही दिखता है पूरे चित्र का, पूरी सीन का, पूरे महाबली ईश्वर का, महाबली ईश्वर का एक ही हिस्सा, एक ही अंग दिखेगा। तो आप क्या कहेंगे, नहीं से तो अच्छा है, इतना आए दूर से आए, तो क्या करते ये ऐनक लगाते हैं और भले चाहे एक हिस्सा दिखे तो ठीक है चलेगा। मगर एक और बात भी है, और बात क्या है कि आप ये लगाकर एक हिस्सा तो देखोगे, मगर जब आप एक दूसरे को देखोगे तो सिर्फ इमेज दिखने वाली है। जो ग्रुप गया है ना उधर, अभी जैसे देख रहे हो एक दूसरे को वैसा नहीं देखेंगे। वो ऐनक लगाई, वो जो उतार नहीं पाओगे महाबलेश्वर से जाने से पहले, तो वो पहनकर आपको सामने वाला पर्सन ऐसे नहीं दिखेगा जैसे आप दिख रहा है तुमको, अब सिर्फ उसकी इमेज दिखेगी, छवि। जैसे आप किसी की इमेज देखते हैं ना, ड्राइंग की, स्केच की हुई होती है एक इमेज, सिर्फ इमेज दिखने वाली है। तो बोले चलेगा, इमेज से काम चलाएंगे, वापस लौटने से पहले कुछ प्रयोग करके जाते, तब ऐनक लगाते हैं और एक हिस्सा हर एक को दिख रहा है, हर एक को अपना अपना एक हिस्सा दिख रहा है, कॉमन नहीं है वो, हर एक को अलग अलग उस सीन का हिस्सा दिख रहा है, एक टुकड़ा, और एक दूसरे को देखते तो इमेज, हर एक एक इमेज बन जाती है। अब ट्रू जो था वो तो दिखना बंद हो गया। ट्रू जिसके साथ आए थे, जिसके साथ बड़ी प्लानिंग हुई थी, वो तो नहीं दिख रहा, अब इमेज दिख रही खाली। तो लोगों के व्यवहार बदल गए, आपस में झगड़े, कुछ बातों पर मन मुटाव, वो सब होने लग गया। अभी ग्रुप के अंदर नाराज है, परेशान है, उस, उसने ऐसा किया, कि अभी इमेज से व्यवहार हो रहा है, लोगों का व्यवहार अभी इमेज पर चल रहा है और एक हिस्सा देख रहे हैं। तो जब उनको टूरिस्ट गाइड मिलता है, उसको वो शेयर करते हैं कि ऐसी स्थिति है, जो कुछ लोग पूछते हैं जो दुखी रह रहे हैं अभी कुछ है क्या, इसका हल है क्या कुछ? क्यों पहले इंक्वायरी की तो ऐनक मिली, तो कुछ लोग है ना खोज करते रहते और क्या मिलता है। और तो टूरिस्ट गाइड जो किया है तो जो हर पॉइंट पर लेकर जाकर शिविर लेता है, एक और पॉइंट पर चलो उधर शिविर है, जो भी महाबलेश्वर में पॉइंट्स देखने जाते हैं लोग, तो हर पॉइंट पर एक शिविर होगा, मतलब जो रेडी है तो वो सुनते हैं कि अब क्या किया जाए, ये स्थिति है, हम लोगों को देखते ही नहीं है, हम तो इमेज ही देख रहे हैं, असली तो देखना बंद हो गया, तो अब क्या करें। और एक पूरे चित्र का, पूरे महाबलेश्वर का एक ही पार्ट हमें दिखता है, पूरा तो इकट्ठा दिखता ही नहीं है। तो गाइड क्या बताता है कि ये जो नहीं दिख रहा है उसका मेन कारण क्या है? उसका मेन कारण है आपके अंदर जो रेजिस्टेंस है, अवरोध जो है, उसको पहले रिलैक्स करना है। जितना आप रिलैक्स हो जाएंगे ना उतना थोड़ा ज्यादा दिखने लगेगा। ये उसकी पहली शर्त है। पहले पक्का मत करो, ऐसा होगा क्या, वैसा होगा क्या, देखते क्या होता है, मुझे पूरा दिखेगा क्या, ये पॉइंट पर मैं जाऊंगा तो ये होगा क्या, वो होगा क्या, वर्थ है क्या देखना, इतना दूर दूर तक जाना, इतना ट्रेवल करना। तो पहले तो तुम स्वीकार के साथ शुरुआत करो, तो उससे रिजल्ट आने लग गए कि पहले इतना ऐसा दिख रहा था, थोड़ा बढ़ गया, रिजल्ट दिख रही है, कुछ तो रिलैक्सेशन आ गई लाइफ में, कुछ तो अच्छा होने लग गया, इमेजेस से जो टकराव हो रहा था थोड़ा कम हो रहा है।
और फिर गाइड क्या बताता है कि अब तुम हैबिट डालो, अभी साधना करो। साधना क्या करो कि तुम्हें जितना चित्र दिखता है ना, पहला इंटेंशन रखो कोयल किधर है। महाबलेश्वर ना पेड़ पौधे ये सब आसमान सब दिख रहा है, सब बातें हैं, तो कोयल किधर है पहला देखो, ढूंढो किधर है कोयल। तो जब कोयल पर फोकस हो गया तो अरे पहले मुझे लग रहा था कोयल है ही नहीं, मगर ये बीच में कोई तो आकर जाता है, एक पक्षी निकल कर जाता है, हाँ ये इसको कोयल कहा गया है, इसको कोयल कहा गया है। अब पहचानने लग गए। पहले कैसा एक सीन था, उसमें से कुछ निकल जाता था, आता था जाता था, ध्यान ही नहीं रहता था, जो दिख रहा होता था उसी के डिटेल में जाकर परेशान होते थे। मगर अब इंटेंशन मिल गया, देखो गाइड पर विश्वास आ गया तो लोग करने लगते कि अभी रिलैक्सेशन से ही तो चित्र तो थोड़ा बड़ा तो हो रहा है, अभी पूरा नहीं दिख रहा मगर बड़ा तो हो रहा है। देखो इमेजेस से मुक्त होना है तो अल्टीमेटली गाइड ने क्या बताया, पूरा महाबलेश्वर दिखना चाहिए, पूरा महाबलेश्वर दिखना चाहिए। और एक पर्सनैलिटी में रहकर पूरा नहीं दिखेगा, एक पर्सनैलिटी में रहकर हर एक पर्सनैलिटी बन गई ना, इमेज एक पर्सनैलिटी, और लोग पर्सनैलिटी बदलते हैं बिजनेस के अनुसार, तारीफ के अनुसार, कैसा दिखूं, फिल्म स्टार्स को देखकर, हर एक कोई पर्सनालिटी चुनता है और उस पर ही वो पॉलिश करते रहता है, डेवलपमेंट। मगर पर्सनालिटी डेवलपमेंट के आगे जो कदम है, इमेज के पार जो कदम है, वो उठाने के लिए पूरा चित्र दिखेगा तो ये होने वाला है। तो अब जो जो समझते जा रहा है वो क्या कर रहा है, पहले जो एक दूसरे के सामने अपनी इमेज पॉलिश करने के चक्कर में रहते थे लोग, एक दूसरे के सामने आए तो क्या कार्य करते हैं, कोई लिपस्टिक लगाएगा, कोई क्या मेकअप करेगा, कोई कौन से शब्द यूज करेगा, कोई कौन से एटिकेट्स यूज करेगा। हर एक को जो लगता है ये वर्केबल है, ये करने से मुझे वैल्यू मिलती है, तो लोग एक दूसरे के सामने इमेज ठीक करने का ही पहला विचार रखते।
इस इमेज को मैं पॉलिश करूं तो वो पार्ट समाप्त हो गया। जो पहले बड़बड़ चल रही थी इमेजेस को देखकर, इसकी इमेज ऐसी, इसकी इमेज ऐसी, तो बड़बड़ तो बंद हो गई, क्योंकि मालूम पड़ा ये इमेज दिख रही है वो ऐनक की वजह से दिख रही, सामने वाला वैसा नहीं है जैसा मुझे लग रहा है, वो वैसा नहीं है। ये ऐनक का कमाल है, नाक पर टिकी है, नाक कट न जाए, अहंकार को चोट न पहुंच जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए वैसा ना हो जाए, जो इमेज बन गई मेरे बारे में ये ऐसा कह रहे हैं तो मुझे बहुत बुरा लग रहा है, मेरी इमेज का क्या रहा। तो अब वो बड़बड़ भी बंद हो गई और रिलैक्स होने के साथ चित्र पूरा होने लग गया। और जैसे कहा पूरा चित्र सामने आ गया, क्योंकि अभी कोयल पर ध्यान है, कोयल पर ध्यान है यानी तेजस्थान से अलाइनमेंट हो रही, तो अब लोगों की इमेज के पार का दिखना शुरू हो गया। ये रास्ता जो आपके सामने रखा गया है, जिस पर आप काम कर रहे हैं, हर एक कितना सफल हो रहा है, इसके अंदर कितना चित्र दिख रहा है, मगर पूरा चित्र दिखने के लिए ही आपको कार्य करना है। अब आपको देखना क्या शुरू करना होगा, क्योंकि हर एक एक दूसरे को कैसे देख रहा है। सामने वाला आपके लिए एक इमेज है, एक वस्तु है, एक इमेज है, और उसके लिए आपका शरीर क्या है, एक वस्तु है, एक इमेज है। तो अल्टीमेटली दोनों जो दिख रहे हैं वो तो इमेजेस ही हो गए। आपको लगेगा मैं इमेज नहीं हूं, वो सामने वाले इमेज है। मैं पता क्या चलेगा कि उसकी नजर में मैं इमेज हूं, मेरी नजर में वो इमेज है, दोनों एक दूसरे की नजर में इमेज। तो इन दोनों को देख कौन रहा है? <laughs> क्यों दोनों चीज तो वही है, चेतना वही है दोनों के अंदर, कॉन्शियसनेस सेम है। और ये इसके लिए वस्तु, ये इसके लिए वस्तु, ये इसके लिए इमेज, ये इसके लिए इमेज, हुए तो दोनों इमेज। तो जब आपको पक्का हो गया तो आप कहेंगे कि ये इमेजेस है जिसमें मेरी इमेज भी आ गई, मैं जो खुद को मान रहा था वो भी उधर है, वस्तुओं में है। देखने वाला जो है वो इमेज के पार उधर रहे, अनचेंजेबल, इमेजेस बदलते रहेगी, जो अनचेंजेबल है उधर शिफ्ट होना है, वहीं से ही पूरा महाबलेश्वर दिखेगा।
वरना एक पार्ट छिपा ही रहता है, एक पार्ट अंधेरे में रहता ही है, और एक पार्ट भी अंधेरे में है तो आप इमेज के पार नहीं जा सकते। स्टेबलाइजेशन के लिए पूरा महाबलेश्वर, महाबली ईश्वर दिखना चाहिए। तो सब इमेजेस है, जो भी आपको दिख रहा है इमेजेस है, और उनको जानने वाला जो है वो इन इमेजेस के बहाने, निमित्त, कारण लेकर खुद को जानना चाहता है। तो ये अगर पर्पस है तो फिर इमेजेस बनाते हैं हम, फिर इमेजेस में अटकते हैं, फिर उनको पॉलिश करते रहते हैं, उसमें जीवन समाप्त होता है। तो कितना समय अब किस चीज पर देना है ये आपको डिसाइड करना है। तो ये आज का विषय था।